Hello Everyone, Edu4Electrical में आप सभी का स्वागत है तो प्रिविएस वीडियो में हम लोग कुलाम सला देखे डाइपोल से रिलेटेड सारे कोच्छन को स्वल्व किये और उसके बाद गौसला का अप्लिकेशन देखे और गौसला से रिलेटेड जितना सारे कोच्छन था, पूछा था उसे हम लोगों ने स्वल्व किया अभी हम लोग चल रहे हैं Electro-Altatic Potential Electro-Altatic Potential से रिलेटेड जो भी कोच्छन है उसका अभी हम डिटेल स्लोसिन करने जा रहे है इसके पहले potential को के बारे में कुछ जाल लेते हैं, इसको हम लोग B से denote करते हैं, और electric potential को define कैसे करते हैं, total work done divided by charge, ठीक है, या dv बराबर हम लोग लिख सकते है, del v is equal to, या फिर del w is equal to, हम लोग लिख सकते है, del v into q into del v, ये भी एक relation, same ही है दोनों, और electric field के term में देखें, तो electric field बराबर होता है, 1 by 4 pi epsilon 0 into q by r square, और v, जब हम लोग निकालते हैं, तो v का formula होता है, 1 by 4 pi epsilon 0 q by r, तो हम लोग देखते हैं, दोनों में relation जो आ रहा है, e is equal to v by r, ठीक है, v बराबर edr, हम लोग लिख सकते है, del v is equal to, minus v बराबर e into dr, तो ये एक relation बन करके, यहां से आ रहा है, ठ ठीक है, del into r, तो 3-4 relation हम लोग, मिलने 3 relation याद रखेंगे, पहला, v is equal to w by q, दूसरा, v बराबर e, dv बराबर e into dr, और एक तिसरा, v बराबर 1 by 4 pi epsilon 0 into q by r, ये तिन्ठों formula हम लोग को बस याद रखने की जड़ुत है, अगर energy का देखें, तो energy का जो formula हम लोग का बन जाता है, energy भी हम लोग देखी लेते हैं, ये हो जाता है, 1 by 4 pi, 4 pi epsilon 0 into q1 q2 by r, q1 q2 by r, तो अगर v के साथ इसको compare करें, तो बन जागा, v is equal to q into u, ठीक है, sorry, u is equal to q into v, मतलब कि, voltage में हम लोग, potential में हम लोग 4 से multiply करेंगे, तो वही energy के रूप, energy बन जागा, और फिर उसी को हम लोग work done भी बोलते हैं, ठीक है, इसलिए work done का भी जो formula आता है, v into q ही आता है, potential energy के definition में क्या फरक है, तो जब हम लोग potential को define करते हैं, तो वहाँ पर बोलते हैं, किसी unit charge को infinite से किसी निश्चित point तक लाने में किया गया charge, ठीक है, यहाँ पर unit charge बोलते है, unit charge को infinite से किसी निश्चित point लाने में किया गया जो work done होता है, उसी को हम लोग potential बोलते हैं, और जब energy को define करते हैं, तो यहाँ पर बोलते हैं, किसी भी charge को infinite से किसी निश्चित point तक लाने में जो किया गया work done होता है, उसको हम लोग electrical potential energy बोलते हैं, तो यह दुनों में में माइट थोरा सा फरक है definition में, अब आते हैं, इसका question, देखते हैं, किस type of question पूछा गया है, तो 2014 में आते हैं, सबसे पहला question, figure show the field lines of a positive charge, is the work done while the field is moving a small positive charge from Q to P, is positive or negative, Q से P तक एक charge को move कराए गया है, बोह रहा है कि यहाँ पर जो work done होगा, positive होगा, या फिर negative होगा, तो हम लोग formula क्या पर है, work done is equal to Q into potential difference, total work done होगा, Q into del V के बराबर होगा, is equal to हम लोग लिख सकते हैं, Q into V, Q minus VP, जो total Q पर potential होगा, उसमें से हम लोग P पर के potential को minus कर देंगे, तो हम लोग को total work done मिल दाएगा, अब A positive होगा या negative होगा, यह इसके value पर depend करता है, तो V directly proportional होता है, 1YR, यहाँ पर formula में हम लोग ने दे लिखते हैं, V inversely proportional R का, तो हम लोग लिखते हैं, V inversely proportional R का, यहाँ से हम लोग का जो VQ होगा, वो VQ चुकी ज्यादा दूर है, तो जो ज्यादा दूर होगा, उसका potential कम होगा, तो VQ less than VP हो जाएगा, अब VQ हमारा कम है VP से, तो हम लोग को क्या आने वाला है, निगेटिव होगा, इसको दूसरे theory से भी हम लोग explain कर सकते हैं, और O I think ज्यादा simple होगा in compare of this method, ठीक है, तो उसमें हम लोग क्या करेंगे, work done is equal to, हम लोग पढ़े है, force into displacement, total work done होता है, O होता है, W is equal to force dot S, S मतलब कि displacement, यहाँ इसको हम लोग लिख सकते हैं, F S को cos theta, ठीक है, अब force brought हम लोग जानते है, charge into electric field, की भी force होता है, into S cos theta, अब यहाँ पर जो theta है, E और S के बीच का angle है, ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि charge positive charge है, positive charge है, तो electric field बाहर की ओर होगा, ठीक है, अब A point Q है और A point P है, तो हम लोग का displacement होगा, उसको हम लोग Q से P की ओर ला रहे है, Q से A आ रहे है, P की तरफ, तो displacement इस direction में, Q to P, और electric field का direction इधर, दोनों के बीच का angle कितना हो जाएगा, 180, तो यह हो जाएगा, Q into E S cos 180 degree, मतलब कि, minus Q E into S displacement, तो Q E is तीनो positive quantity है, तो यहाँ पर हम लोग का जो work done आ रहा है, वो negative आ रहा है, तो दोनों में होगा, ठीक है, उसके बाद आते हैं, Q number 2 की तरफ, और any charge configuration, equipotential surface through a point, is a normal to the electric field, justify, बोर रहा है कि, जो हमारा electric potential surface होगा, हम मालते है, चार्ज हमारा, यह पर electric field, इस direction में है, ठीक है, यहाँ पर हमारा A x axis हो जागा, A हो जागा, Y axis, ठीक है, A x है, और electric field, सिधा इस direction में है, तो हम लोग एक surface बनाते है, A हमारा जो surface होगा, यह होगा, X z plane में, X z plane में, X z plane में, X surface हम लोग डो करते हैं, ठीक है, यह हमारा surface A से होगर के electric field line, पास कर रहा है, ध्यान रखना है, A जो surface है, X z plane में है, मतलब कि electric field पर A बिल्कुल perpendicular, डो किया है, हम justify A, बताना A है, कि यह जो equipotential surface बन रहा है, इस पर electric field होगा, हमेसा 90 degree ही होगा, ठीक है, यहाँ तो SME डो किया है 90 degree, पर A प्रूफ करना है, कि 90 degree ही होगा, तो इसको हम लोग कैसे प्रूफ करेंगे, हम लोग assume कर लेंगे, कि एक positive charge को पकर करके, यहां से यहां तक लाया गया, ठीक है, total displacement S करवाया गया, तो हम लोग जानते है, equipotential start space पर जो total work done होता है, वो 0 होता है, ठीक है, मतलब कि DW हम लोग का, यहां पर 0 आ रहा है, और हम लोग DW निकालने के एक दूसरा तरीका भी जानते हैं, वो है force into displacement, ठीक है, अब यहां पर force के जाग पर Q into electric field, यहां पर dot product ह होगा, A for S का, electric field force into force power Q into E लिखेंगे, clear है, R into S cos theta, A होगा, अब A हम लोग को 0 करना है, क्योंकि work done, जो है, वो total 0 ही है, A 0 कब आएगा, जब cos theta 0 होगा, क्योंकि हमारा electric field 0 है नहीं, जो displacement है, वो भी हुआ है, वो भी 0 नहीं है, चार्ज 0 है नहीं, ठीक है, तो यहां पर cos theta हम 0 करना होगा, और cos theta 0 तब होगा, जब theta is equal to होगा, 90 degree, तो हम लोग बोल सकते हैं कि, जो electric field line होगा, इस equipotential surface पर हमेसा perpendicular ही होगा, तो यहां पर key point क्या है, key point है, dw is equal to 0 मतलब कि equipotential surface पर, जब हम लोग displacement कराते हैं, किसी charge को, total work done 0 होता है, यह हम लोग का key point है, उसके बाद आते ह हैं, question number 3, यहां पर बोल रहा है, 2 charge, plus 2 microcolum और minus 2 microcolum, plus 2 और minus 2, microcolum है दोनों, ठीक है, are placed at point A and B, इसको A और B पर रखा गया है, 50 cm दोनों के बीच का difference है, defect and equipotential surface, हम लोग को बताना है कि potential 0 कहां पर होगा, ठीक है, तो हम लोग assume कर लेते हैं कि, इस point पर total potential 0 है, तो A distance, यहां से हमने X assume किया है, इसको जब X assume करेंगे, तो दूसरा वोला distance यह जो होगा, तो 5 minus X हो जाएगा, तो potential हम लोग निकाल सकते है, potential हो जाएगा, 1 by 4 pi epsilon 0 into Q, Q हो गया, यहां पर 2 into 10 to the power minus 6 by R, R हो जाएगा, multiplied R, R X into 10 to the power minus 2, X को हमने, हमने centimeter में रखा है, तो X अगर centimeter होगा हो तो, उसको meter में convert कर लेंगे, एक दो हमारा centimeter में है, उसी तरह से second वला के लिए potential लिखेंगे, तो charge यहां पर negative minus 2, और यहां पर distance path minus 6 into 10 to the power minus 2, अब इन दोनों को equal करना है, equal करने के बाद X का जो value आएगा, और 2.5 आएगा, जो कि हमारा answer होगा, एस centimeter में, 2.5 centimeter हमारा answer हो जाएगा, यहां पर potential क्या होने वाला है, 0 होने वाला है, charge number को चले, why electrical static potential is content through out the volume of conductor, अब कोई conductor हम लेते हैं, conductor के अंदर तो हम लोग generally, electric field 0 लेकर के चलते हैं, हमारा तो electric field होता है, और 0 होता है, अब B बरावर हम लोग क्या पर है, B बरावर, E by R, ठीक है, E into R, dB बरावर होता है, E dr, 0 है, E 0 है, मतलब की DV 0 है, DV 0 है, मतलब की V1 minus V2, A 0 होगा, V1 minus V2 0 मतलब की V1 बरावर V2, मतलब जो surface potential होगा, वही इसके अंदर में भी potential होगा, तो हमारा key point याद रखना है, E बरावर 0, conductor के अंदर का जो electric field होता है, और 0 होता है, यह हम लोग का key point है, ठीक है, conductor का मतलब, यहा pencil inside है, hollow sphere, hollow sphere के अंदर भी हम लोग सेम concept लगा सकते हैं, यहां पर अगर charge Q इसके उपर है, sphere के उपर दिया हुआ है, तो अंदर में electric field 0 होगा, क्योंकि जब Gaussian surface बनाएंगी, इसको close करेंगे, तो कोई भी charge close नहीं हो रहा है, मतलब की अंदर में electric field, फिर से क्या होगा, 0 होगा, electric field 0 होगा, इसका मतलब की DV is equal to 0, और DV 0 मतलब की V1 minus V2 0, और फिर V1 बराबर V2, तो same concept है, उसके बाद आते हैं, question number 6 में, why there is no work done in moving a charge from one point to another on a equipotential surface, तो equipotential surface के लिए work done निगाला काफी simple है, work done is equal to, हम लोग उपर फर्मोला में पढ़ चुके हैं, Q into del V होता है, और जब equipotential है इसका मतलब की R del V 0, R del V 0 होगा, तो work done भी क्या होगा, हो जाएगा, 0 हो जाएगा, और इस concept से आगे जो previous question हम लोग तयार किये थे, solve की थे, इसके आगे किये थे, ठीक है, equipotential मतलब की work done 0, work done 0 मतलब की Q into E DL, Q into E into S, cos theta 0, और जब A 0 हो, तो theta 90 degree, तो यहां से भी सारा concept निकल करके आता है, ठीक है, यहां पर दो concept छुपा हुआ है, एक A, और दोनों से ही question पूछा गया है, दूसरा A, जोसे result A, आ रहा है, दोनों question पूछ लिए गया है, दोनों one one marks का पूछा है, जो आज बस इतना ही रहने देते हैं, उसके बाद आगे के lecture में हम लोग 7 से आगे solve करे तब तक इस video close करते हैं, thank you